नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम 2022 में जो इंग्लिश का पेपर हुआ है class 12th 316 E H, इसका मैं कंप्लीट सॉल्यूशन आपको शो करूंगा सेक्शन ए से डी तक, और 2023 की दृष्टि से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ों को रखा जाएगा। तो वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों, आपको बहुत बेनिफिट यहाँ से मिलने को यानी कि देखने को मिलेगा। सेक्शन ए में आपसे एक अनसीन पैसेज पूछा जाएगा, आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेके रख लें, क्योंकि अगर मैं पढ़ाऊँगा तो काफ़ी टाइम आपको लगेगा, तो इसीलिए आपको पढ़ना है, ये ज़्यादा टफ है नहीं। तो चलिए इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं। वाई इज अर्ली राइजिंग, यानी कि जल्दी जागना, बेटर अधिक अच्छा है, देन की अपेक्षा राइजिंग लेट यानी देरी से जागना। तो इसमें सब्जेक्ट आपको सबसे पहले बनाना है, उसी के साथ उसे आप आगे जोड़ देंगे। तो देखिए इसमें से अगर आप बनाएंगे तो early rising is better than rising late. अब इसके बाद आप वाई से देख रहे हैं तो यहाँ बिकॉज से जोड़ देंगे। किससे जोड़ देंगे? बिकॉज से। आपको पैसे से ही बनाना है, पहले क्वेश्चन यहीं से बनेगा, उसके बाद जोड़ देंगे। देखिए early rising leads to health and happiness. चलिए मैं किताब पर आपको लिखकर दिखा देता हूँ। देखिए आप लिखेंगे early rising is better than rising late because early rising leads to health and happiness. Second question देखिए, why does the some thinkers burn the midnight oil, यानी कि यहाँ डू होगा, डू रहेगा, यानी कि कुछ जो थिंकर्स हैं विचारक, वह मिडनाइट का दीपक जलाकर क्यों जलाते हैं। तो इसी में से आप इसे बनाएंगे तो सबसे पहले लिखेंगे द सम थिंकर्स, सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद बर्न यही रहेगा, डू आपका हट जाएगा, द मिडनाइट ऑयल, उसके बाद वाई से यहाँ भी क्वेश्चन पूछा है तो बिकॉज से जोड़ देंगे। पैराग्राफ में आपको देखने को मिल जाएगा they say that they can write best only when they burn the midnight oil. तो यह आपको आंसर वहां देखने को मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है what is the disadvantage of working at midnight, यानी कि मध्य रात्रि में कार्य करने का एक डिसएडवांटेज यानी कि हानि बताइए। तो आप इसी में से बनाएंगे the disadvantage of working, working at midnight, यह सब्जेक्ट हो जाएगा, उसके बाद एज, उसके बाद व्हाट से पूछा है तो आपको दैट से जोड़ देना है, और पैराग्राफ में आप यह अनसीन पैसेज में छांटेंगे तो पूरा देखने को मिल जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको क्वेश्चन में से पहले तैयार करना है। उसके बाद यह कह रहा है what are the possible advantage of both morning hours and midnight hours, यानी कि सुबह के घंटों का फ़ायदा और मध्यरात्रि के संभवतः घंटों का फ़ायदा आपको बताना है। तो आप इसी में से बनाएंगे तो सबसे पहले लिखेंगे the possible advantage of morning hours, उसके बाद are health and happiness better concentration at work, while the possible sorry advantage of midnight hours are peaceful time, clear brain and better thoughts. आपको सब कुछ वहीं देखने को मिल जाएगा, बस बनाने का थोड़ा सा तरीका देख लें।
यहाँ आपसे वोकैब से पूछा है नोइसी का अपोजिट, जिसका मतलब होता है शोर, तो क्वाइट आपको वहाँ अनसीन पैसेज में देखने को मिल जाएगा। और वो पूछ रहा है इन स्पाइट ऑफ, के बावजूद होता है, इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपको बताना है, तो डिस्पाइट होता है, इसका मतलब भी होता है के बावजूद। सेवरल, सेवरल माने होता है अनेक, तो यहाँ आपको इसका भी एंटोनिम्स बताना है, तो फ्यू सबसे बेटर वर्ड है, नन भी लिख सकते हैं, ओनली भी लिख सकते हैं। आइए सेक्शन बी की ओर रुख करते हैं। तो सेक्शन बी में आपका जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें किसी एक टॉपिक पर आपको आर्टिकल लिखना है 100 या 150 वर्ड में। तो इसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मेरे को लगता है आर्टिकल है वह है importance of games at school. तो चलिए मैं इसका आंसर आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आप इसका आंसर लिखेंगे। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, वैसे मैंने डिटेल में इसे समझाया हुआ है, आप वहाँ जाकर भी इसे देख सकते हैं, लेकिन फिलहाल में आप स्क्रीनशॉट ले लें और लर्न करने का प्रयास करें, क्योंकि टाइम आपके पास ज़्यादा है नहीं और इसीलिए मैं चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा कर करके आपको करा रहा हूँ। तो आइए जो आपसे लेटर पूछे हैं उन्हें भी देख लेते। तो देखिए आपसे लेटर पूछा है write a letter to the mayor of corporation regarding disposable of solid waste. और अगला क्वेश्चन इसमें जो पूछा है उसे भी देख लेते। अगला इसमें क्वेश्चन पूछा है write a letter to the water works department complaining about erratic and polluted water supply in your locality. तो देखिए दोनों क्वेश्चंस को मैं शो करता हूँ। तो देखिए जो आप disposable, disposal of solid waste है उसके लिए आप लेटर इस प्रकार से लिखेंगे, स्क्रीनशॉट ले लें आसानी से। और जो आपका वाटर सप्लाई है उसके लिए भी आप इस प्रकार से लेटर लिखेंगे और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और चलते हैं सेक्शन सी की तरफ। तो देखिए सेक्शन सी जो ग्रामर से है, आपको फोर्थ क्वेश्चन के अंतर्गत पाँच ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनके सही जाने पर आपको दो अंक मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन है one who abandons his religious faith in an, तो उसे हम कहते हैं एथिस्ट। अगर यह ऐसे होता one who believes in God या one who believes at the existence of God, उसे हम कहते हैं थीस्ट। क्या कहते हैं? थीस्ट। दो वर्ड आपने पकड़ लिए। अगर अस्तित्व की बात करें या विश्वास की बात करें तो वह थीस्ट होता है। और इसमें एक और वर्ड आपका बोर्ड की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, वह है ऑप्टिमिस्ट। ऑप्टिमिस्ट क्या होता है? A person who looks the bright side of a thing, उसे हम कहते हैं ऑप्टिमिस्ट यानी आशावादी। और इसके अपोजिट एक और होता है पैसिमिस्ट। क्या होता है? पैसिमिस्ट। अब यह पैसिमिस्ट क्या होता है? यानी कि a person, a person who looks the thing, the thing dark side, तो उसे हम कहते हैं पैसिमिस्ट। अगला वर्ड है आपका फ्रेज से क्वेश्चन पूछा है पिक होल्स, इसका मतलब होता है गलती को ढूंढना, तो फाइंड फॉल्ट विद, यह आंसर आपका पहला ही सही है। उसके बाद आपसे पूछा है एक्यूट। एक्यूट माने होता है तीक्ष्ण या कठोर, इसका सिनोनिम्स बताना है, तो सीवर होता है। अगर हम इन दोनों वर्ड के एंटोनिम्स की बात करें तो वह होता है आपका मिल्ड यानी कि हल्का। और आपसे क्यूरियस जिज्ञासु होता है, अगला वर्ड है, वो सॉरी क्वेश्चन है, the driver stood at the extremest edge of the rock. ये सब सेंटेंस के किस पार्ट में गलती है? तो यहाँ एक्सट्रीमिस्ट में गलती है। अब ऐसे कौन कौन से वर्ड होते हैं, जैसे आपका एक्सट्रीम हो गया, यही वर्ड ले लें आप, एक्सट्रीम हो गया, परफेक्ट हो गया, परफेक्ट हो गया, या अगर बात करें हम कंप्लीट हो गया, राउंड हो गया, इनसे पहले आपको मोर और मोस्ट लगाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो परफेक्ट है तो पहले से ही पॉजिटिव में जरूर है, लेकिन एज आ सुपरलेटिव है। उसके बाद आगे का क्वेश्चन है आपका एंटोनियम वर्चू। वर्चू का एंटोनियम्स बताना है तो वाइस होता है और फ्रॉड का आप लिखेंगे तो जेन्युइन हो जाएगा। उसके बाद आपको पाँचवें क्वेश्चन में इनडायरेक्ट बदलना है, तो देखिए क्वेश्चन पहला है, अगर आपकी रिपोर्टेड स्पीच प्रेजेंट और फ्यूचर में है तो असर्टिव सेंटेंस है तो केवल आप दैट लगा देंगे, और दोस्तों टेंस में आने वाले में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे, बस टी स्मॉल हो जाएगा, यानी कि टेंस में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे। The student was lazy, full stop. अगला क्वेश्चन है, यह भी यूनिवर्सल ट्रूथ है, जैसे we can not live without water, तो यह चेंज नहीं होते हैं तो आपको यहाँ केवल दैट लगा देना है, और बी यहाँ सभी लोगों की बात कर रहा है, यानी कोई भी प्रसन्न नहीं है। उसके बाद इस क्वेश्चन को देखिए, the battle was over full stop the enemy withdrew. Simple बनाना है, पहले सेंटेंस से रीजन का पता चल रहा है, दूसरे से रिजल्ट का, और यहाँ देखें आप नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का प्रयोग होगा, दोनों सेंटेंसेज के सब्जेक्ट अलग अलग हैं। अब दोस्तों वॉज के बाद यहाँ आपका कॉम्प्लीमेंट है तो आपको वॉज की जगह पर ही बीइंग का प्रयोग कर देना है और कॉमा लगाकर आप लिख देंगे द एनेमी विदड्रू। अगर आपको यहाँ वॉज या वर के बाद थर्ड फॉर्म देखने को मिले, जैसे कि the, the leader was killed, तो आप लिख देंगे सिंपल बनाने में हैविंग किल्ड, लेकिन दूसरे सेंटेंस का सब्जेक्ट अलग होना चाहिए, हैविंग किल्ड। जैसे the work was done all were satisfied, तो the work having been done all were satisfied. अगला देखिए, यह कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है तो ही गेव अप ट्राइंग, उसने प्रयास करना छोड़ दिया, he could no could never give satisfaction, वह कभी भी संतुष्टि नहीं दे सका। तो आप कैसे कहेंगे ही गेव अप ट्राइंग, उसने प्रयास करना छोड़ दिया क्योंकि, तो आप यहाँ जोड़ देंगे बिकॉज. तो इस प्रकार से आपका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा। आगे देखिए, यहाँ आपको कंपाउंड सेंटेंस बनाना है तो जब भी दोस्तों सिंपल सेंटेंस आपका बिसाइड से देखने को मिले तो यहाँ नॉट ओनली बट आल्सो का प्रयोग होगा। सबसे पहले जो आपको सेंटेंस में सब्जेक्ट दिया है उसी को लिखेंगे तो ही। उसके बाद यहाँ देखें तो मेकिंग और केप्ट दोनों अलग अलग वर्ब हैं, तो यहाँ आपको सबसे पहले लिखना होगा ही नॉट ओनली, क्या लिखना होगा आपको, he not only, not only. उसके बाद यह वर्ब आपकी पास्ट में है तो यहाँ से अब जीरंड फॉर्म में ही पास्ट में चली जाएगी, तो आप लिख देंगे मेड।
He not only made, अब उसके बाद लिख देंगे अ प्रॉमिस, अ प्रॉमिस जो दिया है उसमें, उसके बाद आपको लिख देंगे बट आल्सो, बट आल्सो, अब दूसरी बात क्या है कैप्ट, तो उसे जोड़ देंगे कैप्टेड, यह आपका कंपाउंड बन जाएगा। He not only made a promise but also kept it, यानी उसने ना केवल एक वायदा किया बल्कि इसे पूरा भी किया। अगला क्वेश्चन है did he not tell you, इसका आपको पैसे बनाना है तो यहाँ do does did देखने को मिला, वहीं हेल्पिंग वर्ब लिखी जाएगी। तो यहाँ पास्ट में है तो आपको लिखना होगा यू के अकॉर्डिंग वर, डिड को आप हटा देंगे, हो जाएगा आपका यू, जो नॉट है वह वहीं रहेगा, एडवर्ब है तो नॉट। उसके बाद टेल का थर्ड फॉर्म होता है टोल्ड, वाई, ही का आप ऑब्जेक्टिव केस लिख देंगे हिम और क्वेश्चन मार्क, इतना आपको आता होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the man disappeared after he committed a murder. तो दोस्तों यहाँ आपका लिए एक ज़बरदस्त क्वेश्चन है। आफ्टर से पहला पास्ट इंडेफिनिट रहता है तो इसमें कोई गलती नहीं है, बाद में हमेशा पास्ट परफेक्ट लिखा जाता है। पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, हैड प्लस थर्ड फॉर्म, क्या होता है हैड प्लस थर्ड फॉर्म। तो यहाँ हैज नहीं बल्कि आपका होना चाहिए हैड। अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें, अगर यह बिफोर से जुड़ा होता, किससे, बिफोर से, तो आपको पहले हैड प्लस थर्ड फॉर्म लिखना होता, हैड प्लस थर्ड फॉर्म और बाद में सेकंड फॉर्म। चलिए, बीइंग अ रेनी डे, और यह क्वेश्चन लगातार पूछता है तो यह नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट है। दोस्तों यह पार्टिसिपल तो तब होता, यानी कि एक ही सब्जेक्ट होता, तो अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, तो अब यह मौसम की बात कर रहा है तो इट लगा के चलना होगा। It being, it being a rainy day comma we did not go out, यह पूछा गया है कई बार क्वेश्चन ये। आगे देखते हैं, आगे यहाँ आपसे होमोफोन्स पूछे हैं, तो चलिए मैं एक ही वीडियो में आपको मोस्ट इंपोर्टेंट सभी होमोफोन्स करा देता हूँ। आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तब भी आप इन होमोफोन्स को तैयार कर लें, यहीं से काम हो जाएगा। देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट होमोफोन्स लिए हैं जो जब भी सभी परीक्षाओं में पूछे गए हैं लगातार, बस स्क्रीनशॉट वीडियो को पॉज करके लेते रहें दोस्तों, और काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट हैं, देख सकते हैं आप लोग। और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। अभी बने रहें, देखिए जो आपके पूछे गए हैं ये भी यहीं शो कर देता हूं मैं। उसके बाद और भी मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके होमोफोन्स ये रहे, देखिए सभी मैंने आपको तैयारी कराई हुई है, प्लेलिस्ट में आप विजिट कर सकते हैं, लेकिन टाइम नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इन्हीं वीडियो से देख सकते हैं। ये देखिए, उसके बाद आगे का क्वेश्चन, अब यह Hindi to English passage translation आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो यह हमारा वीडियो आपको सबसे ऊपर देखने को मिल जाएगा। चलिए अब सेक्शन डी में आपका जो पहला क्वेश्चन है इसे देखते हैं और सेकंड क्वेश्चन को सबसे पहले शो कर देता हूं। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन का आंसर ये रहा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आगे देखते हैं। और ये दोनों क्वेश्चंस भी, और चलिए ये देखते हैं लॉन्ग का, लॉन्ग का भी आपको शो कर देता हूं मैं। तो देखिए ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया है।
आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट आसानी से ले सकते हैं। उसके बाद दूसरा जो लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका भी हिंदी में आप आंसर देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए यहाँ आपको पोइट्री से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आइए मैं पूरी पोइट्री के सॉल्यूशन आपको शो कर। तो देखिए ये आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इनका मैं आंसर आपको ये शो कर देता हूँ। आप आसानी से इन्हें देख सकते हैं और नोट डाउन कर सकते हैं। उसके बाद ये सेंट्रल आइडिया मैंने इससे पहले वाले वीडियो में आपको कराए हैं। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए इस ग्यारह में क्वेश्चन का आप आंसर लिख सकते हैं। ये देखिए आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा है उसे देख। अगला क्वेश्चन है, how did the Maharaja in the story the Tiger King eventually kill the hundred tiger. चलिए इसका भी आंसर आपको देख। तो देखिए दोस्तों आसानी से आप इस प्रकार से इसका आंसर लिख सकते हैं और एक स्क्रीनशॉट लेकर आप इन्हें तैयार जरूर कर लें, क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का ही कलेक्शन। उसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन आपको लॉन्ग पूछा है और दोनों क्वेश्चंस लॉन्ग हैं, इनके भी आंसर मैं आपको एक ही जगह पर शो कर देता हूं। तो देखिए आप इनके आंसर पहले वाले का ये लिख सकते हैं सदाऊ के लिए, स्क्रीनशॉट आसानी से ले लें। उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन पूछा था उसका आधा क्वेश्चन आंसर ये रहा और आधे आंसर को आप यहाँ विजिट कर सकते हैं। तो I hope आपको अच्छे से इन्हें तैयार कर लेना है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।